हेलो दोस्तों, आपने बहुत ही शानदार वीडियो पे क्लिक कर दिया है। दोस्तों आप लोगों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी लेकर आया हूँ, जो अभी अभी RRB NTPC 28 दिसंबर का पहली शिफ्ट का पेपर हुआ है। दोस्तों काफ़ी आसान पेपर आ गया है, जैसा हमने उम्मीद किया था उससे भी ज़्यादा आसान पेपर आ गया है। अगर आपने वीडियो पूरा देख लिया तो दोस्तों आप लोग सिलेक्शन के बिल्कुल करीब पहुंच जाओगे। जो भी मुझे बच्चों ने सवाल बताए हैं हंड्रेड परसेंट रियल सवाल लेकर आया हूँ, चाहे वो आपके जीके के हो, गणित के हो, जनरल इंटेलिजेंस के हो, चाहे आपके रीजनिंग के हो। दोस्तों हंड्रेड परसेंट रियल सवाल लेकर आया हूँ। अगर आपने वीडियो पूरा देख लिया गाइज, अगली शिफ्ट में यहाँ से आपको पंद्रह से बीस सवाल आपके रिपीट करने वाले हैं। तो गाइज वीडियो को पूरा देख के जाना है, आपके पंद्रह से बीस सवाल आपके रिपीट करने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो को लाइक करके जरूर जाना। बढ़ लेते गाइज आगे, देख लेते क्या क्या सवाल आपके दिए गए हैं। काफ़ी आसान पेपर था, आप लोगों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है गाइज। और दोस्तों आप लोगों से एक विनती है, अगर आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, आप लोगों को ट्रिक से पढ़ाई करनी है तो दोस्तों ये चैनल का लाल कलर का बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, बेल आइकन को ऑल कर लेंगे, ताकि सभी ट्रिक वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे। तो गाइस देख लेते हैं क्या क्या सवाल आपके पूछे गए हैं। पहली शिफ्ट में आपके एनटीपीसी के एग्जाम में क्या क्या सवाल पूछे गए हैं। हंड्रेड परसेंट रियल सवाल लेकर आया हूँ गाइज, आपका अपना प्यारा चैनल एग्जामेटिक स्टडी। गाइज देख लेते हैं एक एक बेहतरीन सवाल। तो दोस्तों आपका पहला सवाल पूछा गया, पहला सवाल आपके सामने है। तो पहला सवाल है आपके सामने, भारत में भूमिगत रेल कहाँ चलती है? भारत में भूमिगत रेल कहाँ चलती है? कोलकाता, दिल्ली और बेंगलुरु। यही आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। गाइस देख लेते हैं अगला सवाल, काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल है। पेपर काफ़ी आसान था दोस्तों, आप लोगों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। एक सवाल आपका ये भी पूछा गया, भारत का सबसे व्यस्त, भारत का सबसे बिजी रेलवे स्टेशन कौन सा है? तो दोस्तों वो है आपका लखनऊ। देख लेते गाइस अगला बेहतरीन सवाल। एक सवाल आपका ये भी पूछा गया, मेट्रो मैन उपनाम से कौन जाने जाते हैं? तो दोस्तों इनका नाम है श्रीधरन। ये भी आपका सवाल पूछा गया, हंड्रेड परसेंट रियल सवाल है गाइस, वीडियो को लाइक करते हुए जरूर चलना है। एक सवाल आपका ये भी पूछा गया, रेल कोच फैक्ट्री आरएसएफ कहाँ पर स्थित है? आरएसएफ आपका कहाँ पर है? ये आपका कपूरथला में है। ठीक है गाइस, बढ़ लेते हैं, अगला सवाल देख लेते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल है। एक सवाल आपका ये भी पूछा गया, विश्व कैंसर दिवस कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है चार फरवरी को। बढ़ लेते गाइस अगला सवाल देख लेते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल है, काफ़ी अच्छा आप लोगों का पेपर होगा। एक सवाल ये पूछा गया, भारत में धान का सबसे बड़ा उत्पादक कौन है? तो दोस्तों ये है पश्चिम बंगाल, वेस्ट बंगाल इस सवाल का करेक्ट आंसर हो जाएगा। देख लेते गाइस अगला सवाल।
एक सवाल आपका ये भी पूछा गया, भारत में गेहूं का सबसे बड़ा उत्पादक कौन है? कौन सा राज्य है? उत्तर प्रदेश, यूपी इस सवाल का करेक्ट आंसर हो जाएगा। देख लेते गाइस अगला इंपॉर्टेंट सवाल। एक सवाल आपका ये भी पूछा गया, गरबा किस राज्य का नृत्य है? गरबा किस राज्य का नृत्य है? यह आपका गुजरात राज्य का नृत्य है। ठीक है गाइस, देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल आपका ये भी पूछा गया, यक्षगान किस राज्य का नृत्य है? यह आपका कर्नाटक राज्य का एक नृत्य है गाइस। देख लेते गाइस अगला इंपॉर्टेंट सवाल क्या पूछा गया। एक सवाल आपसे ये पूछा गया, राज्यसभा की पहली महिला महासचिव कौन है? तो दोस्तों इनका इनका नाम है वी एस रमा देवी। देख लेते गाइस अगला इंपॉर्टेंट सवाल। दोस्तों अगर आपने वीडियो पूरा देख लिया, मैं आपको यहाँ पर reasoning, math, general intelligence, reasoning के सारे सवाल आपके कराने वाला हूँ, ट्रिक के साथ मैं आपको कराने वाला हूँ। पौंडीचेरी की किस वर्ष भारतीय संघ में सम्मिलित किया गया पौंडीचेरी को? तो दोस्तों ये किया गया उन्नीस सौ बासठ। उन्नीस सौ बासठ इस सवाल का करेक्ट आंसर हो जाएगा गाइस। देख लेते गाइस अगला इंपॉर्टेंट सवाल। एक सवाल आपका ये भी पूछा गया, भारत का संविधान भारत का संविधान भारत को किस प्रकार वर्णित करता है? तो दोस्तों ये करता है राज्यों का एक संघ है, ये एक राज्यों का संघ माना जाता है। देख लेते गाइस अगला इंपॉर्टेंट सवाल क्या पूछा गया। एक सवाल ये भी पूछा गया, प्रिंटर या फोटोकॉपी मशीन के फोटो रिसेप्टर किस तत्व के बने होते हैं? ये आपके अनाकार सिलिकॉन के बने होते हैं। देख लेते गाइस अगला इंपॉर्टेंट सवाल। एक सवाल आपका ये भी पूछा गया, भाखड़ा नांगल बांध किस नदी पर स्थित है? यह आपका सतलज नदी पर स्थित है। गाइस हंड्रेड परसेंट रियल सवाल है, वीडियो को लाइक करते हुए चलना। गाइस बहुत मेहनत लगती है वीडियो बनाने में, सब्सक्राइब कर लेना चैनल को सभी गवर्नमेंट एग्जाम के ट्रिक के लिए। एक आपसे सवाल पूछा गया, वह राज्य सरकार जिसने कुछ शर्तों के साथ राज्य में जल्लीकट्टू कार्यक्रम के आयोजन की इजाज़त दे दी है। तो दोस्तों ये आपका है, किसने इसकी इजाज़त दे दी है, किसने इसकी परमिशन दे दी है? ये आपका है तमिलनाडु। देख लेते गाइस अगला इंपॉर्टेंट सवाल क्या पूछा गया। एक सवाल आपका ये भी पूछा गया, हाइपरसोनिक विंड टनल HWT परीक्षण सुविधा प्राप्त करने वाला तीसरा देश कौन सा बना है? तो दोस्तों ये बना है अपना प्यारा भारत। दोस्तों वीडियो को धैर्य के साथ देखेंगे, आप लोगों के यहाँ से 15 से 20 सवाल रिपीट करने वाले हैं अगर आपने अब ये वीडियो पूरा देख लिया। देख लेते गाइस अगला इंपॉर्टेंट सवाल, बेहतरीन सवाल है।
भारत, स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर कौन थे? गाइस एक सवाल ये भी पूछा गया, आपका इतिहास से सवाल पूछा गया, लॉर्ड माउंटबेटन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। देख लेते गाइस अगला इंपॉर्टेंट सवाल, अगला इंपॉर्टेंट सवाल भी देख लेते हैं। तो गाइस ये आपका रीजनिंग का सवाल है, इसको भी देख लेते हैं कैसे करेंगे। सवाल में क्या पूछा गया, दिए गए विकल्पों में से लुप्त संख्या ज्ञात कीजिए। दिए गए विकल्पों में से लुप्त संख्या को ज्ञात कीजिए। मैं आप लोगों को ट्रिक से करा रहा हूं गाइस। देखो दोस्तों, यहाँ पर आपको इसके बारे में पूछा है कि यहाँ पर क्या आएगा, जो ये आपका यहाँ पर, ठीक है गाइस, हमें देखने से क्या पता चल रहा है, जब आप लॉजिक फाइंड कर लेते हैं, सात की गुणा चार में करोगे तो आपका आएगा अट्ठाईस। ठीक है गाइस, यानी कि हमें लॉजिक पता चल गया। एक बार पूरा चेक कर लेते हैं बढ़िया से कि लॉजिक क्या रहने वाला है। जब आप पंद्रह की गुणा तीन में करोगे पैंतालीस आएगा, यानी हमारा ये लॉजिक फिट बैठ गया गाइस। यही लॉजिक हम यहाँ पर भी लगा देंगे। क्या करेंगे गाइस, पाँच की गुणा किस में करेंगे, ये मान लेते हैं कि जो हमारी लुप्त संख्या है वो ऐसे होगी। ठीक है गाइस, हमारी लुप्त संख्या ऐसे होगी, पाँच की गुणा जब दो में करेंगे तो आपका आएगा दस। तो गाइस दस को यहाँ पे भर देंगे तो आपका राइट आंसर क्या निकल के आया, टेन सी आपका करेक्ट आंसर हो गया। तो गाइस चेक कर लेते हैं क्या ऑप्शन में टेन सी है यहाँ पर, यस, ए ऑप्शन इस सवाल का करेक्ट आंसर हो जाएगा। दोस्तों सारे सवाल मैं ऐसे ही कराने वाला हूँ आपको ट्रिक से, गणित रीजनिंग सभी सवालों को ऐसे ही कराने वाला हूँ। वीडियो को लास्ट तक देखेंगे गाइज और वीडियो को लाइक करके जरूर जाएंगे। ठीक है गाइज, एक एक इंपॉर्टेंट सवाल मैं करा देता हूँ, आप लोगों के लिए बहुत फायदेमंद होने वाले हैं गाइज। एक सवाल आपका ये भी पूछा गया, सबसे अच्छा विकल्प चुने जो दिए गए समीकरण में आपका यहाँ पर जो आएगा वो पूछ रहा है, वो उसको बदला जा सकता है। तो दोस्तों लॉजिक फाइंड करने की कोशिश कर लेते हैं। ठीक है गाइज, अठारह गुणा सात का मतलब है तीन सौ पंद्रह, आठ गुणा पाँच का मतलब है सौ, बारह गुणा चार का मतलब क्या होगा। ठीक है गाइज, ये हमसे पूछा है, लॉजिक फाइंड करने की कोशिश करते हैं। अठारह गुणा सात और गाइज अठारह गुणा करेंगे जब हम सात में तो हमारा तीन सौ पंद्रह कभी नहीं आएगा, तो यहाँ पर इसने किसी चीज़ का मल्टीप्लाई किया होगा। ठीक है गाइज, तो दोस्तों मैं आपको डायरेक्ट लॉजिक बता देता हूँ। इसने पाँच बटे दो से गुणा की हुई है, इससे इसे काटोगे दो नम अट्ठारह, नौ की गुणा सात में करोगे, नौ सतु तिरसठ, तिरसठ की गुणा पाँच में करोगे जब आप तिरसठ की गुणा पाँच में करोगे तो आपका आएगा निकल के तीन सौ पंद्रह। यानी हमें लॉजिक पता चल गया, पाँच बटे दो से जब गुणा करेंगे तीन सौ पंद्रह आपका आ जाएगा। और इस पाँच बटे दो की गुणा भी हम यहाँ पर कर लेंगे गाइस, हमें आंसर मिल जाएगा। तो गाइस हमें यहाँ पर लॉजिक मिल चुका है, हमें चेक करने की अब ज़रूरत नहीं है, ये सवाल हमारा पूरा होने जा रहा है गाइस। ठीक है गाइस, एक बार मैं बता देता हूँ, जब आप बारह गुणा चार में तीन बट पाँच बटे दो की गुणा करोगे तो आपका आएगा दो दूनी चार, बारह दूनी चौबीस, चौबीस की गुणा जब पाँच में करोगे तो आपका आएगा एक सौ बीस, एक सौ बीस। तो गाइज कोई ऑप्शन है एक सौ बीस? यस, बी ऑप्शन इस सवाल का करेक्ट आंसर हो जाएगा गाइज। सारे सवालों को ऐसे ही कराने वाला हूँ, एक एक सवाल देख लो, सभी को ट्रिक से करा रहा हूँ। आपका पेपर बहुत बढ़िया होगा, पेपर काफ़ी आसान था, एक एक सवाल को मैं करा रहा हूँ गाइज। वीडियो को लाइक करके जरूर जाना दोस्तों। एक सवाल आपका रीजनिंग का ये भी पूछा गया, यहाँ पर जी का, जी का कोड, यहाँ पर एच का कोड दिया हुआ है सात और आठ। तो गाइज क्या पता चला, इसको नीचे उतार लेते हैं, सात और आठ। तो गाइज ए बी सी डी में जी का कोड सात होता है और एच का कोड आठ होता है। तो यही लॉजिक यहाँ पर लगाएंगे, ये जो हमारा आंसर निकल के आएगा अठारह और उन्नीस। अठारह किसका कोड होता है? आर का। उन्नीस किसका कोड होता है? एस का। तो दोस्तों आर एस इस सवाल का करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है गाइज, ये सवाल देख सकते हो आप कितना आसान सवाल आपका पूछा गया था। देख लेते गाइज अगला बेहतरीन सवाल। दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो लेके आया हूँ आपके लिए, बहुत ज़्यादा फायदेमंद होने वाली है वीडियो। एक आपका गणित का ही सवाल पूछा गया, find the total number of odd factor of बारह सौ चालीस। बारह सौ चालीस के कुल कितने विषम गुणनखंड होंगे? विषम गुणनखंड यानी ओड फैक्टर। तो गाइस कैसे निकालेंगे, बारह सौ चालीस को यहाँ पर रख लो एक बार। जब आप इसकी गुणा करोगे, एक सौ चौबीस की गुणा करोगे दस में, ऐसे इसको लिखा जा सकता है। आगे क्या करोगे, जब आप इसे चार से भाग दोगे क्या आएगा, चार तीय बारह, चार एकम चार। दोस्तों जब हमने इसको चार से भाग दिया तो चार से गुणा भी कर देंगे, क्योंकि दोस्तों चार भी आपका गुणनखंड में काउंट होगा। और यहाँ पर दस को लिख देंगे पाँच गुणा दो, क्योंकि दोस्तों गुणनखंड का मतलब होता है तोड़ना। ठीक है गाइज, यहाँ पर दो के दो की पावर कितनी बनी, दो की पावर तीन, गुणा में इकतीस और गुणा में पाँच। ठीक है गाइज, कौन से फैक्टर हमें निकालने हैं, विषम यानी ओड फैक्टर निकालने हैं। जब ओड फैक्टर की बात आएगी तो इवन वालों को हटा देंगे। ठीक है गाइज, क्या बचा हमारा, इकतीस गुणा में पाँच। और दोस्तों आप लोगों को भी पता है जब फैक्टर निकालते हैं, फैक्टर निकालते हैं हम क्या करते हैं, इनकी पावर एक एक पावर दी गई है, इकतीस की पावर एक, इकतीस की घात एक, पाँच की घात एक। क्या करेंगे, टोटल ओड फैक्टर, टोटल विषम फैक्टर निकालने के लिए क्या करेंगे, एक प्लस एक, यानी जो एक है एक में एक ऐड कर देंगे, गुणा में पा-, पाँच की घात एक है, फिर भी क्या करेंगे, एक प्लस एक। तो गाइस यहां से क्या निकल गया आया, टोटल फैक्टर निकल गया है दो गुणा में दो, तो ये कितने हो गए चार। इस सवाल का राइट आंसर आ गया, जो आपके टोटल ओड फैक्टर निकल के आए चार, आपका करेक्ट आंसर हो गया इस सवाल का। ए ऑप्शन इस सवाल का करेक्ट आंसर हो गया गाइस। अगर आप इस सवाल को इस तरीके से करके आते डेफिनेटली आपका राइट आंसर आ जाता ए ऑप्शन। ए ऑप्शन इस सवाल का करेक्ट आंसर हो जाएगा गाइस। ठीक है गाइस, I hope दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा। भगवान करे आपका पेपर बहुत बढ़िया हो। वीडियो को लाइक करके जरूर जाना गाइस। देख लेते हैं अगला इंपॉर्टेंट सवाल। एक सवाल गाइस ये भी बड़ा आसान पूछा गया। पांच संख्या दी गई है, इनको औसत बताना है। जब आप इन संख्या को जोड़ोगे तो आएगा चालीस। पांच संख्या से भाग कर देंगे, औसत निकल के आएगा आपका आठ। इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा आठ। जो आपका इन पांच संख्याओं का औसत होगा वो हो जाएगा आठ। आठ आपका इस सवाल का करेक्ट आंसर हो जाएगा। दोस्तों अगर आपने वीडियो पूरा देख लिया, यहाँ से आपके चार से पांच सवाल अगले शिफ्ट में आपके पूछे जाने वाले हैं। पूरा कॉन्सेप्ट देखकर जाएंगे गाइस, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है आपके लिए। एक गाइस एक सवाल ये भी पूछा गया, पांच वस्तुओं का विक्रय मूल्य तीन वस्तुओं के क्रय मूल्य के बराबर है, तो लाभ प्रतिशत या हानि प्रतिशत बताइए। तो दोस्तों इस केस में आपका लाभ होने वाला है। तो दोस्तों यहां पर कितने का लाभ लिया उसने, पांच में से तीन घटाएंगे दो का लाभ, कितने के ऊपर, पांच के ऊपर। दो का लाभ हुआ पांच के ऊपर, गुणा में सौ कर देंगे, यही आपका लाभ प्रतिशत आ जाएगा, यही आपका लाभ प्रतिशत आ जाएगा गाइस। क्या करेंगे, पांच से भाग देंगे, पांच दूनी दस, जीरो, यानी चालीस परसेंट आपका करेक्ट आंसर आ जाएगा, चालीस परसेंट उसको लाभ हो जाएगा गाइस। ठीक है गाइस, ये सवाल आप इस तरीके से कर सकते थे, काफ़ी आसान सवाल था। देख लेते गाइस अगला बेहतरीन सवाल। एक सवाल आपका ये भी पूछा गया गाइस, ए और बी की आयु का अनुपात पाँच अनुपात चार है, तीन वर्ष बाद इनकी आयु का अनुपात ग्यारह अनुपात होगा, बी का वर्तमान आयु बताइए। काफ़ी आसान सवाल है, कैसे करेंगे, पहले वर्तमान अनुपात लिख लेते हैं, पाँच अनुपात चार ये वर्तमान वाला है और तीन वर्ष बाद ग्यारह अनुपात नौ हो जाता है। ठीक है गाइस, इनके बीच का अंतर देख लो, यहाँ पर कितना अंतर है एक, यहाँ पर अंतर है दो, तो एक की गुणा नीचे करेंगे, दो की गुणा ऊपर करेंगे। क्या करेंगे, पाँच अनुपात चार में गुणा कर देंगे दो की, ग्यारह अनुपात नौ में गुणा कर देंगे एक की गाइस, ठीक है। और जब दो की गुणा करोगे दस, चार, दो, दो चौक आठ, यह आ जाएगा आपका। नीचे क्या आएगा, ग्यारह अनुपात नौ, ठीक है गाइस। ये आपका नए वाला वर्तमान बन गया, ये आपका नए वाला वर्तमान बन गया। इनका अंतर देखो एक, अंतर देखो एक, एक की वैल्यू की क्या दी गई है, एक की वैल्यू दी गई है तीन, एक किसको रिप्रेजेंट करता है, तीन को, ठीक है गाइज। इसने बोला है बी का वर्तमान आयु क्या होगा, नए वाला वर्तमान आयु क्या होगा। तो दोस्तों नए वाला वर्तमान ये है आपका आठ। तो दोस्तों एक की वैल्यू आठ है, आठ की वैल्यू सॉरी एक की वैल्यू तीन है। एक किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, तीन को, आठ कितने को रिप्रेजेंट करेगा, तो गाइस तीन में गुणा कर देंगे आठ की, तो चौबीस इस सवाल का करेक्ट आंसर आ जाएगा। चौबीस वर्ष आपका बी का वर्तमान आयु हो जाएगा, यही इसका सही जवाब होगा, यही इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बढ़ लेते गाइस अगला इंपॉर्टेंट सवाल देख लेते हैं। तो गाइस जो भी बच्चों ने मुझे सवाल बताए हंड्रेड परसेंट में रियल सवाल आप लोगों के लिए लेकर आ गया था। गाइस अगर आपको रीजनिंग और गणित को ट्रिक से पढ़ाई करनी है सभी गवर्नमेंट एग्जाम के लिए, ये चैनल का लाल कलर का बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, बेल आइकन को ऑल कर लेंगे, ताकि सभी ट्रिक वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे। तो गाइस जो भी सवाल मुझे बच्चों ने बताए हंड्रेड परसेंट रियल सवाल मैंने आपको बता दिए हैं। तो दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में, अगले पेपर के लिए आपको, अगले शिफ्ट के लिए आपको good luck. Thank you so much.